Hello everyone, so welcome back to my channel. आज हम सीखेंगे zoho crm और zoho crm के अंदर किस तरीके से हम एक्चुअली एक सिनेरियो था जिस पे अभी हम काम कर रहे हैं। या सो एक सिनेरियो है जिस पे हम काम कर रहे हैं zoho crm के अंदर किस तरीके से कोटेशन बनती है, क्या उसका फ्लो रहता है। ये एक सिनेरियो निकल के आया है मेरे सामने जिस पे मैं ये वीडियो आज बनाने जा रही हूँ। सो होपफुली नेक्स्ट टाइम से आपको ये चीज़ें क्लियर रहेंगी ताकि वो चीज़ें आपके टिप्स पे हों। आप अगेन एंड अगेन रिकॉल करते रहिए, क्योंकि अगर आप रिकॉल नहीं करेंगे तो आप भूल जाएंगे, और अगर आप भूल जाएंगे तो फिर आप कस्टमाइजेशन CRM की नहीं कर सकते। सो बेसिकली अब हम उसी पे ही आज वीडियो स्टार्ट करते हैं। पर वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिए ताकि आपको न्यू अपडेट्स मिलती रहें। लेकिन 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 सब्सक्राइबर बहुत ज़रूरी है। Please subscribe my channel, thank you. So हम अब कंटिन्यू करते हैं वीडियो को। मैं यहाँ सर्च कर लेती हूँ zoho crm, enter. Now the zoho crm, मैं इसको लॉगिन, मेरा अकाउंट है ऑलरेडी, मैं इसको एक्सेस करती हूँ। एक्सेस करने के बाद सबसे पहली चीज़ ये है मेरा कोटेशन का मॉड्यूल, जहाँ पे मैं कोटेशन बनाती हूँ। ये है मेरा लीड का मॉड्यूल। ये मेरे सारे मॉड्यूल्स हैं। अब इसमें क्या है कि आप कोटेशन तक, पहली चीज़ आप कोटेशन तक पहुँचते कैसे हैं। पहले मेरी एक लीड आई, सपोज मेरी ये एक्स वाई जेड लीड है। अब इस लीड पे मेरी डिस्कशन हुई एक कस्टमर से। अब उस कस्टमर से मैंने बात करी, बात करने के बाद मुझे ये निकल के आया कि हाँ ये इंटरेस्टेड क्लाइंट है, हम इसके साथ जा सकते हैं और ये हमारी चीज़ें लेने के लिए मतलब, अ, वो इंटरेस्ट दिखा रहा है। सो, अभी मैं इसको कर देती हूँ। ये मेरा ब्लूप्रिंट है, अभी मैं ब्लूप्रिंट से बाहर आ चुकी हूँ। मैं यहाँ पे एक मेल आईडी डाल देती हूँ। मेल आईडी इसीलिए मैंने यहाँ पे डाली है क्योंकि जो भी मेल मैं यहाँ डालूंगी उसी मेल आईडी पे मेल रिसीव होगा, तो उसी को ही मैं, अ, मेल को चेक कर सकती हूँ। ये मैंने टेस्ट मेल आईडी डाली है, लेकिन हम यहाँ से चेक कर सकते हैं मेल आई है या नहीं आई है।
सो, अब हम इस लीड को क्या करेंगे, कन्वर्ट करेंगे किसमें, डील में, क्योंकि अब मेरी इस कस्टमर से बात हुई है, ये कस्टमर कह रहा है कि ये मेरी सर्विसेज लेने के लिए इंटरेस्टेड है, यानी कि ये सर्विस लेना चाहता है। मे, मेरे ऑर्गेनाइजेशन में जो भी बनता है या मैं जो भी चीज़ें सर्व करती हूँ, सर्विस देती हूँ, वो चीज़ें ये हमसे बाय करने के लिए तैयार है। अब मैं इसको क्या करूँगी, कन्वर्ट टू डील करूँगी। अगर ये नहीं है तो मैं इसको जंक लीड में डाल दूँगी, लेकिन अब ये इंटरेस्टेड है तो यहाँ पे मेरे पास एक चेकबॉक्स आता है, create new lead and for accounts also. So कोई भी एक अमाउंट uh, डालेंगे एक तो हम क्लोजिंग डेट हम दे देते हैं इसकी 16। क्लोजिंग डेट का मतलब ये होता है कि ये डील जो है मैं कब तक क्लोज कर सकती हूँ, हम टेंटेटिव क्लोजिंग डेट डालते हैं इसमें। अमाउंट जैसे कि मैंने कि ये डाल दिया, सॉरी ये डाल दिया, ये वो अमाउंट होता है जो स्मॉल अमाउंट हमने कस्टमर से लिया है। यानी कि हमेशा कोई भी हम काम करते हैं तो क्या करते हैं, और हमेशा कस्टमर से टोकन अमाउंट लेते हैं, या फिर कह सकते हैं हम सिक्योरिटी अमाउंट बोल सकते हैं, या एडवांस कह सकते हैं, एडवांस अमाउंट। सो ये हमारी पाइपलाइन है, स्टैंडर्ड पाइपलाइन ले लेते हैं हम। स्टैंडर्ड पाइपलाइन के अकॉर्डिंगली ये क्वालिफिकेशन होगी, यानी कि पहला इंटरेक्शन होगा। स्टेजेस पे मैं हम ऑलरेडी पिछली videos में डिस्कशन कर चुके हैं, तो आप वहाँ से देख सकते हैं कि पाइपलाइन और स्टेजेस क्या होते हैं। अब सिंपली मैं इसको Create कन्वर्ट कर दूंगी, ये मैंने कन्वर्ट कर दी। अब ये जो है मेरे तीन मॉड्यूल्स के अंदर गया, अकाउंट्स में, कॉन्टैक्ट्स में और डील में। अगर मैं इसको अब लीड में देखूं तो ये मुझे लीड में नहीं दिखाई देगी, एज आप देख सकते हैं यहाँ पे आ रहा था वो नहीं है। लेकिन अगर अब मुझे वो लीड देखनी है तो मैं यहाँ पे जाऊंगी, यहाँ मैं देखूंगी कन्वर्टेड लीड, उसमें मुझे ये रही, मुझे लीड दिख गई, करेक्ट। लेकिन अब ये आपको डील में मिलेगी, ये रही डील में, अस्सी हजार की मैंने अमाउंट कैप्चर करी थी यहाँ पे, ये हो गई। सेम डी ये रिकॉर्ड आपको यहाँ मिलेगा कॉन्टैक्ट्स में, करेक्ट। सेम आपको मिलेगा ये अकाउंट्स, सर्च कर लेते हैं अकाउंट्स, सेम आपको मिल गया अकाउंट्स के अंदर। तो ये सेम रिकॉर्ड हमारा तीन जगह जाता है। तीन जगह क्यों जाता है, एक हमारा कॉन्टैक्ट्स Create होते हैं तो वो कॉन्टैक्ट्स में जाता है, ठीक है। कॉन्टैक्ट्स यानी कि हम फ्यूचर के लिए रखते हैं उसको, कि नॉर्मल इंफॉर्मेशंस होती हैं हमारी उसमें।
ताकि हम फ्यूचर में भी उसको कनेक्ट कर सकें। डील में हम इसलिए रखते हैं कि जो भी अब हम कोई भी काम करेंगे तो हम डील में ही आगे प्रोसेस करेंगे। यहाँ पे ये हमारी पाइपलाइंस होती हैं कि ये स्टेटस और स्टेजेस रहेंगी वहाँ पे। ये डील में क्या हमारी अगेन डिस्कशन हुई या अब ये आ, मेरा कन्वर्ट हो गया डील के अंदर, ठीक है, अकाउंट्स और कॉन्टैक्ट में भी आ गई, लेकिन अब काम हम डील में करेंगे। सबसे पहली चीज़, अब मेरी डील इनसे डन हो गई। अब मैंने इनसे बात करी कि आप कौन-कौन से प्रोडक्ट लेना चाहते हैं हमसे, तो हम क्या करेंगे, ये रहा मेरा प्रोडक्ट, यहाँ से मैं प्रोडक्ट को ऐड करूँगी इस वाली डील के अगेंस्ट। सपोज़ ये दो प्रोडक्ट हैं जो वो लेना चाहते हैं, अब मैं इसको ऐड कर देती हूँ। <coughs> सॉरी, अगर मैं प्रोडक्ट ऐड नहीं करूँगी तो मैं कोटेशन नहीं बना सकती। जैसे कि मैं आपको दिखा देती हूँ, सपोज मैं इसको अनअसाइन करती हूँ। अगर अब मैं यहाँ से कोटेशन क्रिएट करूँ तो ये यहाँ पे लेके आ गया मुझे, यानी कि आपको प्रोडक्ट एंटर करना पड़ेगा। बैक जाते हैं डील में, कोटेशन में। अब जैसे यहाँ से हम क्रिएट करते हैं तो इसने मुझे दे दिया ये इशू कि हम इसको प्रोसेस नहीं कर सकते हैं क्योंकि डील है, ठीक है, हम इसको प्रोसेस करते हैं। मैसेज कंटेंट, ओके, ये हमने बटन और भी चीज़ों के लिए बनाया था जिसके पीछे हमने कुछ और भी function लिखे हैं। सो फ़िलहाल हम इसको लीव करते हैं, हम आ जाते हैं प्रोडक्ट पे। अगर हम बिना प्रोडक्ट के कोटेशन बनाते हैं तो हमारा प्रोडक्ट होगा ही नहीं, तो आप कोटेशन किसकी बनाएंगे। अब मैं इसका सिनेरियो समझाती हूँ कि इसका सिनेरियो होता क्या है। आपके पास आप एक परचूनी की दुकान है, उसमें अगर आप सामान लेने के लिए जाते हो तो जब तक आ, वो आपको बिल बिल देता है जो वो आपको, तो वो एक सामान का बिल देता है, या फिर आप वो सामान का बिल देता है, उसके बाद हम उससे नेगोशिएट करते हैं कि अरे नहीं भाई दस बीस रुपए कम कर लो, ज़्यादा हो रहे हैं। तो वो क्या करता है फिर दस बीस रुपए कम करके फिर आपको इनवॉइस यानी कि बिल बना के देता है। ऐसा ही सिस्टम के अंदर होता है। सबसे पहले क्या होता है, प्रोडक्ट ऐड किए जाते हैं, यानी कि कौन सा सामान हमें लेना है, पहले हमने वो सामान को ऐड किया यहाँ से, उसके बाद मैंने डील के अंदर ऐड कर लिया। अब क्या है, मैं इसको प्राइस दूंगी, यानी कि मैं कोटेशन बनाऊंगी।
कोटेशन हम यहाँ से भी बना सकते हैं, कोटेशन में जाके भी बना सकते हैं। तो सपोज़ मैं यहीं से बना लेती हूँ। मैंने टेस्ट सब्जेक्ट दे दिया, तब भी मैं यहाँ पे आके बनाऊंगी, वैसे भी मैं यहाँ पे आके बनाऊंगी, लेकिन ये होता है कि डील नेम ये सब अपने आप वहाँ से फेच कर लेता है, इसीलिए मुझे वहाँ से बनाना ठीक लगता है। वैलिड कब तक रहेगा, जब तक आप पे कर सकते हैं, ये डिपेंड करता है। अब जो भी हमको प्रोडक्ट चाहिए, जिसका भी कोटेशन हमें बनाना है, वो हम कोटेशन यहाँ पे बना देंगे। ये हम सिक्योरिटी इसमें एडजस्ट भी कर सकते हैं कि जब तक प्रोडक्ट अवेलेबल ना हो तब तक हम कोटेशन ना बना पाएँ। तो ये इस तरीके से मेरा अमाउंट और प्राइस आ गया है, ये मैंने एडजस्टमेंट लगा दिया है और इसको सेव कर दिया। अब ये मेरी कोटेशन बनके रेडी है। जब मैंने ये कोटेशन बनाई, अब मुझे ये कोटेशन भेजनी भी है, क्योंकि मैं कोटेशन अपने पास बना के क्या करूँगी, मुझे देनी भी तो होगी ना। जिस भी अब ये कस्टमर है, ये जो है ये मेरा कस्टमर है, ये उसकी मेल आईडी और नंबर है। अब मैं इस कस्टमर को मेल भी भेजूंगी कि आपकी ये कोटेशन बनी है, अब आप बताइए कि आप इससे ओके हैं या आपको कुछ चेंजेस चाहिए या ऐसा कुछ है। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, कोटेशन से मेल करते हैं। अब चाहे तो मैं मेल यहाँ से भी कर सकती हूँ, या मैं कोटेशन का यहाँ पे हमने जैसे zoho साइन का बटन बनाया, और भी हम बटन बना सकते हैं और उस पर हम एक्शन ट्रिगर करा सकते हैं। अब मुझे अगर मेल करना है, मैं आ गई कोटेशन में, ये मैंने एक अभी बनाई है कोटेशन। यहाँ मैंने zoho साइन लगाया है इसीलिए क्योंकि मैं ये चाहती थी कि जब मैं कोटेशन भेजूं तो वो उस कोटेशन को देख के अगर वो एक्सेप्ट करता है तो वो एक्सेप्ट और सिग्नेचर करके भेज दे हमको, हम सिस्टम में ही रख लेंगे। और अगर ऐसा नहीं है तो वो डिक्लाइन कर दे, तो यहाँ से वो डिक्लाइन हो जाएगी, उसका स्टेटस डिक्लाइन शो हो जाएगा। सो, अगर सेंड विद zoho साइन में करती हूँ, ये जाएगी मेल ही उसको, यूज़र को मेल ही जाएगी, लेकिन zoho साइन के डॉक्यूमेंट की तरह जाएगी, इस तरीके से जाएगी। तो अभी हम zoho साइन के साथ नहीं भेज रहे हैं क्योंकि मैं नहीं चाहती कि आप कंफ्यूज हो जाएं। तो मैं सिंपली थ्री डॉट्स पे क्लिक करती हूँ, सेंड मेल कर देती हूँ। अब सेंड मेल करते टाइम मेल का टेम्पलेट कैसा होना चाहिए, मेल किस तरीके से जानी चाहिए, ये चीज़ें हमें देखनी पड़ेंगी, क्योंकि हर एक ऑर्गेनाइजेशन आप ऐड भी डालते हो या कुछ भी डालते हो तो ईमेल को क्या करते हो, सजा के भेजते हो ताकि यूज़र थोड़ा अट्रैक्ट करे और उस चीज़ को कर पाए।
ऐसे ही मैंने एक कोटेशन टेम्पलेट बना रखी है। उस टेम्पलेट को, ये मेरी कोटेशन की टेम्पलेट है, ये मेल की टेम्पलेट नहीं है, ये कोटेशन की स्लिप है जो इस तरीके से बन के जाएगी। इसको हम एडिट कर सकते हैं, अभी मैं बताऊंगी कैसे कर सकते हैं। अब मैंने इसको नेक्स्ट कर दिया, ये मेरी मेल की टेम्पलेट होगी, यानी कि यहाँ से मैं इंसर्ट कर सकती हूँ जो भी मैंने, लाइक ये मैंने एक टेम्पलेट ली थी, ये इस तरीके से कुछ मेल टेम्पलेट है मेरी जो मैंने डिज़ाइन करी है ये, और इसमें ये एक अटैचमेंट बन के इस वाली आईडी पे चली जाएगी। सॉरी, सो यहाँ से क्या करूँगी मैं, यहाँ से सेंड कर दूँगी, ये शेड्यूल कर सकती हूँ, तो ये यूज़र के पास मेल रिसीव हो जाएगी। अगर मुझे कुछ ऐड करना है, लिखना है, तो मैं यहाँ पे लिख सकती हूँ और उसके बाद सेंड कर सकती हूँ। ये ऑप्शन आपके पास है। सो, यहाँ से हम सेव कर सकते हैं। अभी हम इसको कंटिन्यू कर देते हैं क्योंकि अभी हम मेल सेंड नहीं कर सकते। ये हमारी मेल ड्राफ्ट में दिखा देगा, ये ड्राफ्ट में मेल है। अगर मैं सेंड करती तो मेरी यहाँ पे मेल दिखा देता और मेरी ये डील में भी दिखा देता वही मेल यहाँ पे। तो अभी ये हमारे वहाँ पे ड्राफ्ट में है, इसीलिए ये उसके ड्राफ्ट में दिखा रहा है। अगर सेंड होगी तो यहाँ पे भी आ जाएगी। सो, अब हम देख लेते हैं टेम्पलेट कैसे डिज़ाइन होती है। ये तो हमारा टेस्टिंग का तरीका है, इस तरीके से काम होगा। मेल हमारी यहाँ से ये हम कंपोज करते हैं, खैर इसकी हम बात नहीं करेंगे। हम आ जाते हैं टेम्पलेट्स पे। टेम्पलेट्स ये रही। टेम्पलेट्स में अब मैंने देखो इतनी सारी टेम्पलेट्स बना रखी हैं, जबकि इतनों की नीड नहीं है। चलो हम कोटेशन वाली टेम्पलेट ओपन कर लेते हैं। तो ये जो मैंने डिज़ाइन करी है, ये मैंने करी है मेल डिज़ाइन। ये मेल का जो कंटेंट है वो इस तरीके से जाएगा, मोबाइल पे आपको इस तरीके से दिखाई देगा, जो कि आप इसको चेंज कर सकते हैं। तो ये तो मेरी टेम्पलेट हो गई जो मेल में जाएगी। अब ये आ जाते हैं हम, अब ये मेरी कोटेशन है, जो कोटेशन की पीडीएफ बनी थी वो मेरी ये है, यानी कि इसमें सब देखो डायनामिक डेटा है, कुछ भी स्टैटिक डेटा नहीं है, लेकिन आप रख सकते हैं। जैसे ये एक स्टैटिक डेटा है, इसका अकाउंट नेम क्या आ रहा है, डायनामिक हो रहा है, तो जो भी आप डेटा वहाँ पे एंटर करोगे उस रिकॉर्ड में ये ऑटोमेटिकली ले लेगा। तो ये एक अटैचमेंट हम यहाँ पे बनाते हैं इन्वेंट्री के अंदर, और मेल जो हम डिज़ाइन करते हैं वो मेल के अंदर डिज़ाइन करते हैं यहाँ पे।
ये कुछ फोल्डर हैं, आप किसी भी फोल्डर में रख सकते हैं और उसको ऐड ऑन कर सकते हैं। तो ये बेसिकली आज का पूरा सेशन था मेरा, जिसमें मैंने आपको ये एक्सप्लेन किया है कैसे लीड से हमारी डील तक कन्वर्ट होती है, कैसे हम कोटेशन जनरेट करते हैं, क्यों, क्या रीज़न है कोटेशन बनाने का, क्यों हम कोटेशन बनाते हैं और कोटेशन और मेल की टेम्पलेट हम कहाँ से चेंज करते हैं सीआरएम के अंदर। होपफुली आपको सब कुछ समझ में आया हो और ज़्यादा से ज़्यादा डॉक्यूमेंट स्टडी करो। मैं यहाँ बताती हूँ, आप यहाँ जाएंगे, यहाँ रिसोर्स के अंदर आपको डॉक्यूमेंट, वीडियो, ट्रेनिंग, मोर और भी चीज़ें मिल जाएंगी। डॉक्यूमेंटेशन के अंदर अगर आप जाएंगे तो आपको यहाँ पे सारे डॉक्यूमेंट मिल जाएंगे, आप यहाँ से भी पढ़ सकते हैं। बाकी मैं धीरे धीरे सब videos डालती हूँ, जितने जितने मेरे पास सिनारियोज आते हैं मैं सब videos डालती हूँ। पर अगर आपको कुछ ऐसा अर्जेंट है तो आप डॉक्यूमेंट्स के थ्रू जा सकते हैं, लाइक ये इंटीग्रेशन है सारे, उसके बाद डेवलपर गाइड है यहाँ पे, API function, client script, client script हम सीआरएम के अंदर यूज़ करते हैं, विजिट है, कनेक्शन है, डेवलपर एडिशन है, तो ये सब आप पढ़ सकते हैं, सब कुछ ओपन रखा हुआ है यहाँ। यूट्यूब पे थोड़ा सा कंटेंट कम है, वो भी हम धीरे धीरे लेके आएंगे। या मैं भी चाहती हूँ कि आज आप पढ़ें तो आप भी videos बनाना शुरू करें। बाकी तो सब स्टडी कर सकते हैं आप, सब कुछ ओपन है। ठीक है, आज के लिए इतना ही काफ़ी है। बाकी आप पढ़ते रहिए, क्योंकि नहीं पढ़ोगे तो फिर अर्निंग कैसे करोगे। <laughs> इवन हर किसी का अर्निंग का रीज़न नहीं होता, इट्स ओके फाइन। सो ज़्यादा टेंशन नहीं लेनी, जितना पढ़ोगे उतना समझ में आएगा। चीज़ों को लिख लो, कहीं पे रिटर्न कर लो, जो भी चीज़ें हैं फ्लो बना लो, फ्लो बना के पढ़ोगे तो जल्दी याद होगा। बाकी कोई भी इशू है आप मुझे व्हाट्सअप भी कर सकते हैं और मुझे कनेक्ट भी कर सकते हैं और मुझे कमेंट में भी शेयर कर सकते हैं कि ये वाला इशू है। सो मैं कोशिश करूँगी कि मैं उस इशू पे अगली वीडियो लेके आऊँ। Thank you so much, thank you, thank you team, my YouTube team, thank you guys, and please please subscribe my channel, क्योंकि सब्सक्राइबर बहुत ज़रूरी है।